आज बहुत खुशी का दिन है। दिल्ली यूनिवर्सिटी ने अपनी फ़र्स्ट Merit List रिलीज़ कर दी है। बहुत सारे स्टूडेंट्स घर पे मिठाइयाँ बांट रहे होंगे, ढोल बजवा रहे होंगे। आज आपको आपका ड्रीम कोर्स और कॉलेज भी मिल रहा होगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स को, बहुत सारे स्टूडेंट्स कहेंगे, सर अच्छा कॉलेज नहीं मिला अच्छा कोर्स मिल गया। बहुत सारे स्टूडेंट्स कहेंगे, सर कोर्स हल्का मिला बट कॉलेज लाजवाब मिल गया। चाहे आपका ऑफ़ कैंपस में हो, चाहे आपका साउथ कैंपस में हो, चाहे आपका नॉर्थ कैंपस में हो, आपको अपनी सीट फ़र्स्ट राउंड के अंदर रिजर्व करवानी है। ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए है जिनको फ़र्स्ट राउंड में कोई ना कोई सीट एलोकेट हो गई है, जिनको कोई ना कोई कोर्स और कॉलेज का कॉम्बिनेशन उनके सीएसएस पोर्टल में दिख रहा है। मैं आज आपको फाइव स्टेप्स बताने वाला हूँ। स्टेप वन से लेकर स्टेप फाइव आपको फॉलो करने हैं, तब जाके आपकी सीट रिजर्व हो रही होगी। उन स्टूडेंट्स के बारे में बात कर लेता हूँ जिनको कुछ भी नहीं मिला, उनके सीएसएस पोर्टल में कुछ इस प्रकार से दिखा रहा होगा, नो सीट एलोकेटेड या नो एक्टिव राउंड या no allocation round active at this point of time. Basically आपको सेकंड मेरिट की वेट करनी है। सेकंड मेरिट ट्वेंटी अक्टूबर को रिलीज़ होने वाली है, जस्ट दिवाली के एक दिन बाद। तो आप घबराएँ मत, अगर आपको फ़र्स्ट मेरिट में कोई कोर्स और कॉलेज का कॉम्बिनेशन नहीं मिला, इसका मतलब ये नहीं है होपलेस हो जाओ कि अब तो मिलने का कोई चांस ही नहीं है, अब तो मेरा डीयू में बाहर हो गया, ऐसा कुछ नहीं है। सेकंड मेरिट की आप वेट कीजिए, सेकंड मेरिट में मुझे ऐसा लगता है कट ऑफ़ कंपेरेटिवली कम जाएँगी और आपका कोई ना कोई कोर्स और कॉलेज कन्वर्ट होगा। अब हम उन स्टूडेंट्स की बात कर लेते हैं जिनको कोई ना कोई कोर्स और कॉलेज का कॉम्बिनेशन एलोकेट हो गया है। स्टेप वन आपको क्या करना है, अपने सीएसएस पोर्टल पे लॉगिन करना है। सीएसएस पोर्टल कौन सा है, ugadmission.uod.ac.in। जैसे ही आप उस पोर्टल पे लॉगिन करेंगे आपके पास कुछ इस प्रकार से पोर्टल दिख रहा होगा। जैसे आप होम पे जाएँगे कुछ इस प्रकार से पोर्टल दिखेगा। यहां पे लिखा रहा होगा आपके पास फ़ेज़ वन, यहां लिखा रहा होगा phase two, my seat allocation, queries, bank details और ट्रांजैक्शन। आपको क्या करना है, यहां पे आपको माई सीट एलोकेशन पे क्लिक करना है, या यहां पे व्यू पे क्लिक कर देना, बात एक ही है। व्यू पे आप जैसे क्लिक करोगे, ये बिल्कुल फ्रेश एडमिशन स्टूडेंट्स के लिए मैं बात कर रहा हूं जिन्होंने अभी अपना पोर्टल भी खोल के देखा, उनके लिए स्टेप वन क्या है, आपको लॉग इन करना है। स्टेप टू क्या है, आपको यहां पे होम पे जाना है और यहां पे दिख रहा होगा first round of CSAS allocation and admission. जैसे ही आप यहां पे व्यू पे क्लिक करोगे आपके पास कुछ इस प्रकार से पोर्टल खुला हुआ आ जाएगा। अब ये पोर्टल क्या बोलता है, आपको बताएगा कि आपको कौन सा कोर्स और कॉलेज का कॉम्बिनेशन मिला है। जैसे ये स्टूडेंट है, इनको BA program computer application plus economics मिला है। ठीक है भाई, दिख रहा है सबको, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? यस। इनको क्या मिला है, इनको मिला है computer BA program computer application plus economics Bharati college के अंदर। अब ये जो स्टूडेंट है ये बड़ी कंफ्यूज हो रही थी, सर मेरे को एलोकेट तो हो गया कॉलेज, क्या मेरे को भारती कॉलेज में जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए? मैं आपको बता देता हूं, आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है ना चूज करने का। हर एक स्टूडेंट को अगर आप ये भी एक्सपेक्ट करके चल रहे हो ना, मान लो आपको शहीद भगत सिंह आज मिल गया और कल को आप Hindu college, Kirorimal, Miranda House, Ramjas college, Hansraj college, north campus भी आप टारगेट कर रहे हो, तब भी आपको जो फर्स्ट राउंड में कॉलेज और कोर्स का कॉम्बिनेशन मिल रहा है उसके अंदर सीट रिजर्व करवानी जरूरी है। इसलिए वीडियो इतनी इंपॉर्टेंट है हर एक स्टूडेंट को जो दिल्ली यूनिवर्सिटी के एडमिशन प्रोसेस में पार्टिसिपेट करना चाहता है, जो डीयू जाना चाहता है। भले ही हो सकता है फर्स्ट मेरिट में तुम्हें इतना अच्छा कॉलेज ना मिला हो सकता है फर्स्ट मेरिट में इतना अच्छा कोर्स ना मिला हो, आपको ये सीट रिजर्व करनी करनी है, इट इज़ मैंडेटरी. कोई ऐसा नहीं हो सकता कि फर्स्ट मेरिट में बोले ना ना मैं नहीं ये करता, सेकंड राउंड में देखेंगे जी, ऐसा कुछ नहीं है। फर्स्ट मेरिट में अगर आपको कोई सीट एलोकेट करी है तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे बीए प्रोग्राम कंप्यूटर यह दिख जाएगा भाई कौन सी सीट एलोकेट हुई है भारती कॉलेज में, इन स्टूडेंट को ये ये कोर्स मिला है। उनको बता दिया उनकी रिजर्वेशन कैटेगरी क्या है, उनके मार्क्स कितने बेटर हैं, सो ऑन। यहाँ पे देखो क्या लिखा रहा है, एप्लीकेशन स्टेटस। ये वो स्टूडेंट है जिन्होंने अभी तक कुछ भी क्लिक नहीं किया। नया नया कोई स्टूडेंट अगर अपना पोर्टल देखेगा तो ऐसा दिख रहा होगा। यहाँ पे देखो एक चीज आ रही है, यूजर एक्शन, बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको स्टेप वन मैंने बता दिया, लॉग इन करना है। Step one is log in. Step two आपको यहाँ पे क्लिक करना है, क्लिक here. यहाँ पे एक्सेप्ट Allocation पे जैसे ही आप क्लिक करोगे आपके डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए चले जाएंगे उस कॉलेज में जिसमें आपने अपनी सीट रिजर्व करवाई है। जैसे इन स्टूडेंट की अगर मैं बात करूं, इन्होंने भारती कॉलेज में सीट एक्सेप्ट करी है, तो भारती कॉलेज के पास, भारती कॉलेज के पास इनकी डॉक्यूमेंट्स चले गए हैं। ऑटोमेटिकली आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, आपके डॉक्यूमेंट्स पीडीएफ फॉर्मेट में भारती कॉलेज के पास चले गए हैं। अब आपके डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई होने गए हैं। तो दिख, अब मैं आपको दिखाता हूं कैसे वेरीफाई होंगे, क्या दिखने वाला है आपको। I am sure ये दिख रहा है आपको। जैसे ही एक स्टूडेंट, ये किसी और स्टूडेंट की मैंने पोर्टल खोला हुआ है, इस स्टूडेंट को मिरांडा हाउस मिला था, मिरांडा हाउस पे इन्होंने एक्सेप्ट Allocation पे क्लिक किया। अब यहां पे आ गया स्टेप थ्री। स्टेप थ्री क्या होता है? स्टेप थ्री आपको कुछ नहीं करना, आपका यूजर एक्शन इस प्रकार से दिखा रहा होगा, documents verification approval from college department under process. Under process के बाद आपके पास जो नेक्स्ट प्रोसेस होगा वो इस तरह से आएगा, डॉक्यूमेंट्स वेरीफाइड। क्या आएगा? डॉक्यूमेंट्स वेरीफाइड, ठीक है। डॉक्यूमेंट्स वेरीफाइड जैसे ही आएगा, डॉक्यूमेंट्स वेरीफाइड जैसे ही आएगा, उसके बाद आपके पास जैसे ही डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हो जाएंगे उसके बाद आपके पास एक पेमेंट लिंक आएगा। पेमेंट किस कॉलेज के, किस कोर्स के, किस कैटेगरी के अंदर कितनी होती है, उसका एक पीडीएफ मैं ऑलरेडी हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे डाल चुका हूं, इंडिया का biggest Telegram group for CUET aspirants. जैसे ही ये पेमेंट लिंक आपके पास जनरेट हो जाएगा, आपको पेमेंट आ जाएगी। मान लो फर्स्ट सेमेस्टर हर एक स्टूडेंट को जिस भी कॉलेज और कोर्स के कॉम्बिनेशन में उसका एडमिशन हो रहा है, फर्स्ट सेमेस्टर की उनको पेमेंट करनी है। मान लो इस स्टूडेंट की मिरांडा हाउस की बीए प्रोग्राम की सीट एक बार देख लेते हैं कितना फीस है। मान लो इनकी फीस है six thousand nine hundred ninety five, तो इनके पास यहां पेमेंट लिंक में आ जाएगा six thousand nine hundred ninety five, उनको ये पेमेंट करनी है। पेमेंट आप जैसी ही कर दोगे आपका काम खत्म, आपकी सीट हो गई रिजर्व। अब पेमेंट करने की लास्ट डेट आपके पास मेरे ख्याल से ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर है, उसको आप ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर तक जैसे डॉक्यूमेंट्स आपके वेरीफाई होंगे आप पेमेंट कर देना। उसके बाद एक बहुत बड़ा गेम और होने वाला है उन स्टूडेंट्स के लिए जिन्होंने फर्स्ट, अ, फर्स्ट मेरिट के अंदर अपना सीट रिजर्व करवाई है। उन स्टूडेंट्स को मैं बता दूं आपके पास और भी मौके हैं अपग्रेड करने के। ध्यान से समझो, यहां पे बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिन्होंने अपनी प्रेफरेंसेस इस तरह one two three four five six seven eight भरी होंगी प्रेफरेंसेस, ठीक है। अब कोई स्टूडेंट है वो बोलता है सर मेरी तो फर्स्ट प्रेफरेंस, जैसे ये स्टूडेंट है हमारे पास, इनकी first preference Miranda House BA program ही थी, जिसको फर्स्ट प्रेफरेंस मिल गया उसके पास सिर्फ एक ऑप्शन आएगा फ्रीज करने का। मतलब इससे बेटर आपको कोई कोर्स और कॉलेज का कॉम्बिनेशन मिल ही नहीं सकता। भाई जब आपने फेज टू भरा था तो क्या सोच समझ के भरा था? यही तो कि मैं प्रेफरेंस में सबसे ऊपर जाना है मेरे को। तो इस स्टूडेंट ने अगर फर्स्ट प्रेफरेंस भरा था और फर्स्ट प्रेफरेंस का कॉलेज और कोर्स का कॉम्बिनेशन इनको फर्स्ट मेरिट में ही एलोकेट हो गया, तो इनके पास तो और कोई ऑप्शन ही नहीं है। ये सीट रिजर्व कराएंगी, पेमेंट करेंगी, काम खत्म, ये फ्रीज का ऑप्शन दबाएंगी।
She or he must not be able to participate in the further round of counselling. Further round of counselling में पार्टिसिपेट करने का मतलब सिर्फ इतना सा है कि आप चाहते हो कि मेरे को अपग्रेड करना है, प्रेफरेंस के ऊपर जाना है, बट ये सिर्फ फर्स्ट प्रेफरेंस वालों के लिए जिनको फर्स्ट प्रेफरेंस का कॉलेज और कोर्स का कॉम्बिनेशन मिल गया। अब बात कर लेते हैं उन स्टूडेंट्स की जिनको फर्स्ट नहीं मिला। मान लो 88 नंबर पे मिल गया। मान लो एक स्टूडेंट है, उसने 4 5 6, for the sake of for the sake of simplicity मैं मान लेता हूं, एक स्टूडेंट है उसने सिर्फ 6 प्रेफरेंसेस भरी और उसको छठी प्रेफरेंस का, आप अपने हिसाब से हिसाब लगा लेना, किसी ने 900 प्रेफरेंसेस भरी होंगे, किसी ने 96, किसी ने 105, किसी ने 150, किसी ने 200। मान लो एक स्टूडेंट को 6 नंबर की प्रेफरेंस मिल गई। अब वो कहता है सर ये कोर्स तो ठीक है बट कॉलेज इतना अच्छा नहीं है। उस केस में भी आपको यहां पे सेम प्रोसेस करना है। 6 नंबर के कॉलेजेस पे सबसे पहले आपको एक्सेप्ट Allocation, यहां पे जो लिखा हुआ आता है, यहां पे यहां पे आपके पास लिखा आता है एक्सेप्ट Allocation करना है। उसके बाद आपके पास क्या होगा, डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई होने जाएंगे। डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के बाद आपके पास पेमेंट लिंक आएगा। आपको ना चाह के भी, मतलब आपका मन नहीं है इस कॉलेज में जाने का, इस कोर्स में, इस कोर्स को करने का मन नहीं है, इस कॉलेज में जाने का मन नहीं है, उससे फर्क नहीं पड़ता। अगर आपको 1 से 5th का कॉलेज चाहिए या अपग्रेड करना है अपने, अपने ऑप्शन, तो आपको जो भी कॉलेज फर्स्ट मेरिट में मिला है उसको रिजर्व करना ही करना है। मान लो आपने एक्सेप्ट Allocation करा, डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई हो गया, आपने इसकी पेमेंट कर दी। जब आपने 6 नंबर पे जो कोर्स और कॉलेज का कॉम्बिनेशन की पेमेंट कर दी, आपकी सीट रिजर्व हो गई। ठीक है जी, आपकी सीट रिजर्व होने के बाद आपको हायर प्रेफरेंसेस, जैसे इस स्टूडेंट के केस में, इस स्टूडेंट के केस में 1 टू 5th प्रेफरेंस का कॉलेज मिलने के इनको चांसेस हैं। कैसे? इनके पास दो ऑप्शंस आ रहे होंगे, अपग्रेड, इनके पास या तो एक ऑप्शन आएगा अपग्रेड का, एक ऑप्शन आएगा फ्रीज का, एक ऑप्शन आएगा अपग्रेड का, ठीक है, एक ऑप्शन आएगा फ्रीज का। कोई भी स्टूडेंट जिसको अपनी फर्स्ट प्रेफरेंस नहीं मिली, ध्यान से समझना जो मैं बोल रहा हूं, कोई भी स्टूडेंट जिसको फर्स्ट प्रेफरेंस नहीं मिली वो हमेशा क्या ऑप्शन दबाएगा, अपग्रेड का। Unless and until you have gotten first preference, तब आप फ्रीज का ऑप्शन दबाना, अदरवाइज हमेशा आपको अपग्रेड का ऑप्शन दबाना है। आपको मान लो 6 नंबर का, इस इसके हिसाब से आपको 6 नंबर का कोर्स और कॉलेज मिल गया, पर आपका मन है सर मेरे को तो सेकंड वाले में जाना है, मेरे को फोर्थ वाले में जाना है, आप अपग्रेड का ऑप्शन दबाइए। सेकंड राउंड ऑफ काउंसलिंग में चांसेस हैं आपको 1 से 5th कॉलेज मिलने के, 1 से 5th कोर्स और कॉलेज के, 1 से 5th प्रेफरेंस पे आपने जो भी कोर्स और कॉलेज का कॉम्बिनेशन रखा होगा वो मिलने के आपको चांसेस हैं। अच्छा, ये अपग्रेड होता है, कभी भी डाउनग्रेड नहीं होता। ऐसे नहीं हो सकता कोई स्टूडेंट बोले सर मेरे को एटीएथ नंबर की प्रेफरेंस मेरी मिल गई और नेक्स्ट राउंड में मेरे को 100 नंबर की मिल रही है, ऐसा नहीं होगा। आपने जो भी नंबर अचीव किया है, जो भी प्रेफरेंस आपको मिली है, हमेशा उसके ऊपर ही जाएगा आपका कोर्स और कॉलेज का combination in the further rounds of counselling. मान लो किसी स्टूडेंट ने 1 से लेकर 20 प्रेफरेंसेस भरी, उसको 15th प्रेफरेंस का कोर्स, कोर्स, कोर्स और कॉलेज का कॉम्बिनेशन मिल गया। अब 15th के ऊपर ही जाएगा वो अपग्रेड के केस में, कभी भी ऐसा नहीं होगा 15 नंबर मिला फिर 18, सेकंड राउंड में उसको 18 नंबर मिल गया, ऐसा कुछ नहीं होगा। 1 से 14th नंबर के कोर्स और कॉलेज के कॉम्बिनेशन ही आपको मिलने वाले हैं, इसको ही अपग्रेडेशन बोलते हैं।
बात समझ आ गई? सबसे पहले आपको एक्सेप्ट Allocation करना है। अगर आपको फर्दर राउंड्स ऑफ काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना भी है, अपनी सीट अभी के लिए रिजर्व करवा लो। फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, फिर पेमेंट करनी है। पेमेंट के बाद आपके पास दो ऑप्शन आएंगे, अपग्रेड और फ्रीज। आपको अपग्रेड का ऑप्शन दबाना है। अगर आपकी फर्स्ट प्रेफरेंस के अलावा किसी नीचे की प्रेफरेंसेस में कोई भी नाम आया है, फर्स्ट मेरिट में जो भी आपको मिला है कोर्स और कॉलेज का कॉम्बिनेशन, आपको एक्सेप्ट करके पेमेंट करके उसमें सीट रिजर्व करवानी है। फिर अपग्रेड का ऑप्शन दबाना है। अपग्रेड और फ्रीज का ऑप्शन अभी नहीं दिख रहा होगा, बट दिखना आपके पास बहुत जल्दी शुरू हो जाएगा। अपने फ्रेंड्स में वीडियो जरूर शेयर करना। फाइव स्टेप प्रोसेस है, बहुत इंपॉर्टेंट है। कोई भी स्टूडेंट ये अपॉर्चुनिटी मिस ना करे। उन स्टूडेंट का सोचो यार जिनको तो मिला ही नहीं कुछ फर्स्ट राउंड में। फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग में ऐसे कई सारे स्टूडेंट मैं जानता हूं जिनको कोई कॉलेज और कोर्स का कॉम्बिनेशन मिला ही नहीं। You are in a better position, you do not have to wait and see and become homeless. यार मेरे को तो भारती कॉलेज बीए प्रोग्राम मिला है। अरे जो भी मिल रहा है अभी के लिए सीट एलोकेट कर लो, उसके बाद अपग्रेड का ऑप्शन आपको दबाना है। सेकंड राउंड में इससे बेटर मिलेगा। सेकंड राउंड में भी फर्स्ट प्रेफरेंस ना मिले, मान लो एट्थ प्रेफरेंस मिल गई, अभी आपको फिफ्टीन प्रेफरेंस मिली, फिर स्टूडेंट ने अपग्रेड करा के सेकंड, सेकंड, Merit List में उसको एट प्रेफरेंस मिली, दोबारा वो अपग्रेड का ऑप्शन दबाएगा। उसका अल्टीमेटिव, अल्टीमेट मोटिव ये होना चाहिए कि वो फर्स्ट सेकंड थर्ड प्रेफरेंसेस तक पहुंचे। यही तो पूरी की पूरी प्रेफरेंस शीट का खेल है। आई एम श्योर बात समझ आ गई है। Congratulation to each and every one of you. जल्दी से ये प्रोसेस कर लो, वेट मत करो। डॉक्यूमेंट जितनी जल्दी वेरिफिकेशन के लिए आप डालोगे, first come first serve basis नहीं होता दिल्ली यूनिवर्सिटी में। मान लो कोई बोले सर आज मैंने एक्सेप्ट कर ली सीट तो मेरा पहले एडमिशन हो जाएगा, ऐसा जरूरी नहीं है। कोई कल भी कर लेगा तब भी उसका एडमिशन हो रहा होगा। First come first serve basis नहीं होता। बट जितनी जल्दी आप डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए डालोगे उतनी जल्दी आपके डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई होंगे, पेमेंट लिंक जनरेट होगा, पेमेंट करोगे और अपग्रेड और फ्रीज का ऑप्शन फिर आपको दिखना शुरू हो जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब करो, अपने फ्रेंड में वीडियो जरूर शेयर करना। All the very best. अब मैं काउंसलिंग के लिए शाम को आऊंगा, जो भी तुम्हारी क्वेरीज है फिर मैं लाइव बैठ के तुम्हारी सॉल्व कर रहा हूं। All the best.